साथियों, gehu me pahla pani kab देना चाहिए और gehu me pahla pani पर हमको क्या खाद देना चाहिए या फिर पहले पानी का समय क्या है, gehu me पहले पानी का समय हम कौन सी रख सकते हैं, उचित समय, और क्या हमारी गेहूं के पहले पानी पर जो उत्पादकता है, प्रोडक्टिविटी है, उस पर क्या प्रभाव पड़ता है और जो हमारे पौधे हैं उन पर क्या प्रभाव पड़ता है, यह हम इस वीडियो में डिटेल जानकारी लेना चाहेंगे या फिर देने वाले हैं। दोस्तों, अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊं तो पहला पानी हमने दे दिया है गेहूं को अपने, ये पानी भी आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ मैं रख देता हूँ। अब आप यहाँ देखिए, ये जड़ें आपका अंकुरण के समय निकला था, ये जड़ें आपकी अभी निकल रही हैं जो पहले पानी पर 20 दिन या आपके लगभग 15 से 20 दिन पर ये निकलने शुरू हो जाती हैं। ये जब निकलना शुरू होती हैं, इसी के समय आपको शाखाएं भी निकलेंगी। इसके कारण इसके कारण यहाँ से आपकी शाखाएं निकलेंगी, जितनी भी आपकी शाखाएं बन पा रही हों, और इसी के फैलने से आपकी अधिक शाखाएं और अधिक शाखाओं के साथ आपका जो ग्रोथ है, जो भी खाद का अपटेक है, जो आप खाद देंगे, तो इन्हीं इन्हीं जो जो जड़ निकल रही हैं, इन्हीं के कारण आपका जो पैदावार है या फिर जो भी आपका पौधा है वह डिपेंड करेगा कि कैसा है और पैदावारी कैसा आप ले पाएंगे। तो समय ये है कि जैसे आपका यह जड़ निकलना शुरू हो, आपको अगर पानी की कमी है, आपके खेत पर आपको लगे पानी की कमी है, तो इस समय ज़रूर पानी दें, जिससे अधिक से अधिक जड़ों का विकास हो, अधिक से अधिक जड़ें निकलें और वहीं से आपका जो शाखाएं हैं अधिक से अधिक शाखाएं निकलें। तो यहाँ के जो पौधा का है, कहने का मतलब ये है कि पौधों को यहाँ डबल काम रहता है। पहला काम आपके जो ये जड़ें हैं, जो क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज है, जिसमें से क्राउन रूट है, ये रूट है, इनका जो विकास है ये हो, और दूसरा वहीं कल्लों का विकास भी हो। तो यहाँ आपको न्यूट्रिएंट्स की भी अधिक ज़रूरत पड़ती है, समय से पानी की ज़रूरत पड़ती है, आपको खाद की बहुत ही आवश्यकता इस समय होती है। तो इसीलिए कहते हैं कि पहला पानी निर्भर करता है आपका उत्पादन कैसा होगा, पहला पानी का समय निर्भर करता है आपका उत्पादन कैसा होगा, पहले पानी पर आपने कौन सा खाद दिया है यह निर्भर करता है आपका उत्पादन कैसा होगा। दोस्तों, अब मैं बता देता हूँ इसमें थोड़ा सा कि पहला पानी कब दें। पहला पानी देने का सही समय है 20 से 25 दिन का समय। लेकिन यहाँ पर अगर मैं आपको बता दूं कि पहला पानी आपको मिट्टी के अनुसार भी देना है, तो मिट्टी आपका अगर, अगर आपकी मिट्टी रेतीली मिट्टी है, आपकी मिट्टी जैसे ये हमारी मिट्टी जो है यह रेतीली मिट्टी है, आपको अगर दिख रहा हो ये रेतीली मिट्टी है, तो इस पर हमने 20 से 22 दिन पर पहला पानी दिया है। लेकिन आपकी मिट्टी अगर दोमट है, काली है, तब आप 30 दिन तक भी पहला पानी दे सकते हैं। वहाँ आपकी नमी के जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है उस मिट्टी पर अधिक होती है अपेक्षाकृत हमारी जो ये भुरभुरी या फिर ये रेतीली मिट्टी है, शुद्ध रेतीली मिट्टी है।
तो यहाँ पर आपको पहला पानी देना है। पहला पानी देने के साथ कौन सा खाद दें, क्योंकि मैंने बताया कि क्राउन रूट जो निकलेगा वो तो ठीक है, लेकिन उसके साथ कल्लों का भी विकास करेगा पौधा, हाइट भी लेगा पौधा, तो इसके लिए अधिक से अधिक न्यूट्रिएंट्स चाहिए। तो इस समय आपको लगभग 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया देना है। लगभग 25 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप यूरिया दे सकते हैं, अधिक भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। इस समय आपको जिंक की मात्रा ज़रूर देनी है, जिससे आपके पौधों में पीलापन आए। जैसे हम अगर मैं यहाँ आप देख रहे होंगे, आपको अगर दिख रहा है वीडियो में, तो टिप टिप में आपको पीलापन थोड़ा सा दिख रहा है, इसमें जिंक की कमी का लक्षण दिख रहा है। तो हमने पहला पानी पर इसको जिंक भी दिया है। तो पहला पानी देने के बाद आप जिंक या यूरिया का उपयोग कर सकते हैं, या फिर पहले करके तुरंत पानी दें, जिससे यह बाय डिफ़ॉल्ट लीचिंग ना हो और ख़राब ना हो पाए आपका जो खाद है वह। इसलिए अधिकतर आप पहला पानी पहले दे दें, उसके बाद जैसे आपका खेत आपका पैर हल्का सह ले तो आप शाम के समय खाद का छिड़काव कर दें, खाद का बुआई कर दें, जिससे आपको जो शीत है, जो ओस है, उससे वह खाद घुल करके और मिट्टी के नमी के साथ बराबर रूप से वह लीन हो जाए, आपके पौधों की जड़ों को प्राप्त हो जाए। क्योंकि गेहूं के पौधों की जड़ आपको अगर मैं दिखाऊं तो जस्ट ज़मीन के ऊपर होते हैं। अगर मैं एक पौधा निकाल दूं, जैसे ये आपको दिखाऊं, यहाँ ये देखिए, ये जड़ है, ये ये जड़ें हैं। तो जस्ट ज़मीन के पास ही जड़ें होती हैं, इसलिए इनको ज़मीन के पास ही खाद अधिक मात्रा में उपयोगी उपयोगी होता है। मतलब अगर नीचे चली जाएंगी वह खाद ज़्यादा उपयोगी ना हो करके जो ज़मीन के पास में, जड़ के पास में जो खाद देते हैं वह ज़्यादा उपयोगी होता है। तो इस समय आप लगभग तीन से पाँच किलोग्राम जिंक सल्फेट का उपयोग भी कर सकते हैं, जिसमें सल्फर और जिंक दोनों की पूर्ति बराबर रूप से हो जाए। तो दोस्तों, पहला पानी का यही महत्व था जो हमने आपको बताया है कि पहला पानी पर ही आपका पौधा अच्छे से ग्रोथ करेगा, जड़ों का विकास होगा, जिससे न्यूट्रिशन अच्छे से अपटेक करेगा, कल्ले बढ़ेंगे, पौधा हाइट लेगा, पौधा बढ़िया हरा भरा होगा, इस उसके कारण आपका प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता भी बढ़ेगी। दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।